चौंसठवें बीपीएससी की रिज़ल्ट आने के बाद एक से एक बिहार के लोगों ने अपनी काबिलियत को दिखाया है और अपनी प्रतिभा को प्रतिभा को दिखाया है और रिज़ल्ट हासिल कर अपनी एक सफलता की सीढ़ी को प्राप्त किया है। ऐसे ही एक मिसाल हमारे साथ हैं रज़िया सुल्ताना जी, जो पेशे से अभी वो सरकार के एम्प्लाई भी हैं और जूनियर इंजीनियर भी हैं। पटने में उनकी पोस्टिंग है और उनकी पढ़ाई लिखाई भी शायद राजस्थान में आपकी हुई है। रजिया जी, राजस्थान से बिहार का सफ़र आपका कैसा रहा और आपके दिमाग में बीपीएससी की कैसे दिमाग में आया कि बीपीएससी की मुझे काम पढ़ाई करना है और उसकी तैयारी करनी है, जबकि आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई होने के नाते फिर भी आपने बीपीएससी की तैयारी की?
हाँ, जी हाँ, मैं राजस्थान में मेरी पढ़ाई हुई है, बीटेक मैंने राजस्थान से किया है। मैं वैसे रहने वाली बिहार की ही हूँ, मैं गोपालगंज से हूँ। अ, तो यहाँ पे फिर जब वैकेंसी आई तो मैंने फॉर्म भरा और मेरी जॉब लग गई। तो 2017 से मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी पावर ट्रांसमिशन में पोस्टेड हूँ। अ, मैं यहाँ पे जॉब कर रही हूँ। 2018 में जब इसका फॉर्म आया तो मुझे ऐसे लगा कि मैं भी कोशिश कर सकती हूँ कि मैं ट्राई करूँ और प्रशासनिक सेवा में आने का मुझे मौका मिले, तो मैंने पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी शुरू कर दी।
आपकी शिक्षा दीक्षा कहाँ से हुई? आपकी पढ़ाई लिखाई जो हुई वो बिहार से हुई या राजस्थान से?
अ, जी अ, मेरी स्कूलिंग जो है वो बोकारो स्टील सिटी झारखंड से हुई है। मेरे फादर वहाँ पोस्टेड थे। अ, फिर उसके बाद अ, मैं राजस्थान चली गई पढ़ाई करने बीटेक की। तो मैंने राजस्थान से बीटेक किया हुआ है और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे 2017 से मैं यहाँ पे जॉब कर रही हूँ।
तो ये जो आपने बीपीएससी की तैयारी की, उसके लिए आपके दिमाग में कैसे आया और किसी का दबाव रहा परिवार में कि नहीं इंजीनियरिंग कर ली हो, जूनियर इंजीनियर बन चुकी है, उसके बावजूद भी बीपीएससी, तो ये किसके ऊपर आपकी इसका जो श्रेय है वो किसे देती हैं आप?
अ, इसका श्रेय बिल्कुल मेरे परिवार को जाता है। सब लोग मेरे फैमिली में बहुत सपोर्टिव हैं। कभी भी उन्होंने अ, किसी तरह का दबाव नहीं डाला मेरे ऊपर कि मैं आगे नहीं पढ़ूँ या फिर मुझे पढ़ाई स्टॉप कर देनी चाहिए क्योंकि मैं एक मैं जॉब में आ चुकी हूँ। तो ऐसी कंडीशन में जब परिवार का सपोर्ट मिलता है तो इंसान फिर आगे बढ़ने में उसे आसानी हो जाती है।
तो आप यहाँ पर जूनियर इंजीनियर की पोस्टिंग आपको आपकी मिली हुई है और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपकी जॉब है, उसके बावजूद आप कितने घंटे पढ़ाई के लिए आप निकालती थी समय, कितना घंटा आपने पढ़ाई में दिया और इधर जॉब में आपने कितने घंटे दिए?
अ, यहाँ पे जो हमारी जॉब है वो इमरजेंसी ड्यूटी है, 24/7 कभी भी आना पड़ जाता है, रात के 2-2 बजे भी हम लोग आते हैं।
हम्म।
अ, तो ऐसे में बहुत चैलेंजिंग हो जाता है। हाउएवर जब भी मुझे अ, मैं घर पे होती हूँ, मुझे जैसे ही टाइम मिलता था मैं पढ़ने बैठ जाती थी और मैंने ऐसे ही सेल्फ स्टडी की है, मैंने कहीं से कोई कोचिंग नहीं की है क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं मिल पाता था कभी कोचिंग जाने का। तो घर से रह कर के मैंने मेरी तैयारी की और दिन में तो ऑफिस होता था ऑब्वियसली, और शाम को फिर घर जाने के बाद फिर मैं पढ़ाई करती थी।
कभी आपके जब आपकी ये जो पढ़ाई आप कर रही थी उस वक्त कोई आपके पार्ट में लाइफ में कोई ऐसी रुकावट आई जिससे लगा कि नहीं मुझे अब जूनियर ही इंजीनियर ठीक है, बीपीएससी नहीं करना चाहिए, या किसी का ऐसा दबाव भी आपके ऊपर रहा कि नहीं ठीक है तुम बिहार के जॉब में ही ठीक हो, पुलिस सर्विस में आने का दिमाग में आपके लोगों को किसी का प्रेशर भी रहा, ऐसा कुछ आपके लाइफ में इम्पोर्टेंट रहा कि नहीं ऐसे?
अ, दबाव, परेशानियाँ या प्रेशर्स, ये चीज़ें तो आती रहती हैं लाइफ में, यही चीज़ें हमें स्ट्रांग बनाती हैं।
हम्म।
तो मेरा ऐसा मानना है कि परेशानियों का आना भी बहुत इम्पोर्टेंट है। ये हमें ये एनालाइज़ करने में और रियलाइज़ करने में हेल्प करती हैं कि हम कहाँ तक जा सकते हैं। तो ऐसी परेशानियाँ भी आईं और कई बार ऐसे भी मन भी हुआ कि हाँ अब छोड़ देना चाहिए, नहीं करना चाहिए। फिर अ, वापस से लगता था कि नहीं, अगर लोगों से जुड़ना है, उनकी सेवा करनी है तो पब्लिक सर्विस कमीशन एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। तो फिर मैंने अपनी तैयारी जारी रखी और ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, इसमें ही मैंने क्लियर किया है।
आपके माता-पिता की तरफ से कोई दबाव रहा कि नहीं अब अब तुम्हारी जॉब हो गई है, शादी ब्याह कर लेना चाहिए या आगे की तैयारी करनी है कि नहीं करनी, इस तरह का कुछ ऐसा लाइफ में आपका?
हाँ, ये चीज़ें तो चलती रहती हैं। मेरे फादर नहीं हैं, अ, तो शादी का तो ऐसा कोई दबाव नहीं रहा, अ, लेकिन फिर भी जॉब में आने के बाद पढ़ाई कर पाना वो एक अपने आप में बहुत चैलेंजिंग हो जाता है।
हम्म। हम्म।
अ, तो पेरेंट्स का पूरा सपोर्ट रहा है, घर वालों का पूरा सपोर्ट रहा है। मैंने पढ़ाई की तो थ्रू आउट वो मेरे साथ रहे। अ, उन्होंने मुझे मेंटली इमोशनली सपोर्ट किया कि मैं कभी डिप्रेस नहीं हो जाऊं, मैं अच्छे से अपनी पढ़ाई जारी रखूं। तो ये उसी का नतीजा है।
क्या रैंकिंग आपकी बीपीएससी में क्या आई और आपको क्या पोस्ट मिलने वाला है?
अ, जी, मेरी 1465 रैंक है और मुझे डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का अ, की पोस्ट मिली है।
हम्म। उन छात्रों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगी? अंतिम सवाल है हमारा कि जो अभी बीपीएससी की तैयारी कर रही हैं उनके लिए क्या टिप्स देंगी, क्योंकि जो तैयारी आपने की उसमें आपको जो भी कठिनाइयाँ आई उसको लेकर आप उस छात्रों और छात्राओं के लिए क्या टिप्स देंगी?
अ, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि there is no alternative to hard work. Hard work कीजिए, सिलेबस को समझिए, अच्छे से प्लानिंग करके टाइम मैनेजमेंट करते हुए कम समय में भी पढ़ा जा सकता है और अ, इस इस एग्ज़ाम को क्लियर किया जा सकता है।
तो देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि रजिया सुल्ताना जी जूनियर इंजीनियर होने के बावजूद भी अपनी सफलता बीपीएससी में प्राप्त की है और वो भी जॉब ऐसी कि 24 इंटू सेवन यानी इमरजेंसी सेवा में कभी भी इस जूनियर इंजीनियर के नाते होने के नाते वो कभी भी अपने लिए खड़ा रहती थी और उसके बावजूद भी रजिया सुल्ताना बीपीएससी की तैयारी कर अपनी सफलता प्राप्त कर ली है। अब बिहार प्रशासनिक सेवा के लिए काम करेंगी और उन पब्लिक, उन जनताओं के लिए सेवा में तत्पर रहेंगी। उन छात्रों के लिए उन्होंने टिप्स दिया और कहा कि जब भी कोई मुश्किल आए तो आपकी सफलता वहीं से शुरुआत होती है, मुश्किल का हमेशा सामना करना चाहिए। तमाम ऐसी अपडेट आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहें The HD News के साथ।